Hello what's up guys, welcome to EXAMgyan Mantra. History के पार्ट वन में हम लोग वेदों से संबंधित सभी परीक्षा उपयोगी प्रश्नों को डिटेल में डिस्कस करेंगे। आप ये वीडियो देख के परीक्षाओं में हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ जा सकते हैं। वेदों से आपका एक भी प्रश्न बाहर नहीं आएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आगे आने वाली सभी अपडेट्स को सबसे पहले पाने के लिए इस चैनल को कृपया सब्सक्राइब कर लें। तो हमारा पहला प्रश्न है, वेदों का सही क्रम क्या है? वेदों का सही सही क्रम क्या है? तो सबसे पहले रचना हुई थी ऋग्वेद की, उसके बाद यजुर्वेद की, उसके बाद सामवेद की तथा अंत में रचना हुई थी अथर्ववेद की। ऋग्वेद में मंडल, सूक्त व ऋचाओं की संख्या कितनी है? तो यहाँ देखते हैं, ऋग्वेद में दस मंडल हैं। दस मंडलों के अंदर दस सौ अट्ठाईस सूक्त हैं तथा उन दस सौ अट्ठाईस सूक्त के अंदर दस हज़ार चार सौ बासठ ऋचाएँ हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ऋग्वेद के किस मंडल में गायत्री मंत्र का उल्लेख किया जाता है? ये सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन माना जाता है कि ऋग्वेद के किस मंडल में गायत्री मंत्र का उल्लेख किया गया है या फिर गायत्री मंत्र कहाँ से लिया गया है। तो गायत्री मंत्र ऋग्वेद के तीसरे मंडल से लिया गया है। ऋग्वेद के किस मंडल में सोम का उल्लेख किया गया है? तो ऋग्वेद के नौवें मंडल में सूर्य यानी सोम का उल्लेख किया गया है। ऋग्वेद में सबसे अधिक उल्लेख किसका किया गया है? तो ऋग्वेद में सबसे अधिक उल्लेख किया गया है इंद्र का। ऋग्वेद में इंद्र के लिए दो सौ पचास ऋचाएं दी गई हैं, जबकि अग्नि के लिए ऋग्वेद में दो सौ ऋचाएं दी गई हैं। तो ऋग्वेद में सबसे अधिक वर्णन किया गया है इंद्र का। उसके बाद मंत्र बलि आदि का उल्लेख किस वेद में किया गया है? तो मंत्र बलि आदि का उल्लेख किया गया है यजुर्वेद में। यजुर्वेद को मंत्र बलि आदि का वेद कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संगीत का जनक किसे माना जाता है? तो भारतीय संगीत का जनक माना जाता है सामवेद को। सामवेद को भारतीय संगीत का जनक माना जाता है। तंत्र मंत्र, जादू टोना आदि का उल्लेख किसमें मिलता है? तो तंत्र मंत्र, जादू टोना आदि का उल्लेख अथर्ववेद में किया गया है तथा अथर्ववेद में ही तंत्र मंत्र, जादू टोना आदि का उल्लेख मिलता है। अगला क्वेश्चन है, वेदांगों की संख्या कितनी है? तो वेदांगों की संख्या है छः।
पुराणों की रचना किसने की थी तथा इनकी संख्या कितनी है? अगला क्वेश्चन है, पुराणों की रचना किसने की थी व इनकी संख्या कितनी है? तो पुराणों की संख्या है अठारह व इनकी रचना की थी ऋषि लोमहर्ष व उग्रश्रवा ऋषि ने। तो लोमहर्ष और उग्रश्रवा ऋषि ने मिलकर अठारह पुराणों की रचना की थी। ये भी सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि पुराणों में सबसे पुराना पुराण कौन सा है? तो मत्स्य पुराण का निर्माण सबसे पहले किया गया था व मत्स्य पुराण को सबसे प्राचीनतम पुराण माना जाता है। सबसे प्राचीन स्मृति किसे माना जाता है? तो सबसे प्राचीन स्मृति मनुस्मृति को माना जाता है। नारद स्मृति का संबंध किस काल से माना जाता है? तो नारद स्मृति का संबंध गुप्त काल से माना जाता है। विष्णु पुराण का संबंध किस वंश से माना जाता है? विष्णु पुराण संबंधित है मौर्य वंश से। किन वेदों को उपवेदों के अंतर्गत माना जाता है? तो आयुर्वेद, गंधर्व वेद व शिल्प वेद को उपवेद के अंतर्गत माना जाता है। आयुर्वेद, गंधर्व वेद तथा शिल्प वेद को उपवेदों के अंतर्गत माना जाता है। किस वेद को रुद्र का किस वेद को रुद्र नाम का स्रोत माना जाता है? अर्थात रुद्र नाम किस वेद में सबसे पहले उल्लेखित था? तो ऋग्वेद में रुद्र नाम सबसे पहले उल्लेखित था तथा ऋग्वेद से ही रुद्र नाम की गणना या फिर रचना हुई है। वेद, पुराण, उपनिषद तथा धर्मसूत्र किस भाषा में लिखे गए हैं? तो ये नॉर्मली सबको पता होगा, वेद, पुराण, उपनिषद आदि संस्कृत भाषा में लिखे गए हैं। अगला क्वेश्चन है, उपनिषद क्या हैं? तो उपनिषद हिंदू दर्शन के स्रोत हैं। उपनिषद हिंदू दर्शन के स्रोत हैं। वेद शब्द का अर्थ क्या होता है? तो वेद शब्द का अर्थ है ज्ञान। ऋग्वेद, यजुर्वेद तथा सामवेद को संयुक्त रूप से क्या कहा जाता है? ऋग्वेद, सामवेद तथा यजुर्वेद को संयुक्त रूप से वेदत्रयी कहा जाता है। राज्याभिषेक का विवरण सबसे पहले किसमें किया गया था? तो राज्य अभिषेक का विवरण ऐतरेय ब्राह्मण में सबसे पहले किया गया था। भारत के राजकीय चिन्ह जो हमारा अशोक स्तंभ है, भारत के राजकीय चिन्ह पर उल्लेखित सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? यह है हमारा अशोक स्तंभ, इसके नीचे लिखित है सत्यमेव जयते। तो ये सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? तो ये सत्यमेव जयते को लिया गया है मुंडको उपनिषद से। जो मुंडको उपनिषद है उससे सत्यमेव जयते को लिया गया है।
सो ये थी आज की वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी so please do like, share and subscribe.